नमस्कार, hind bharat news में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ योगेश शर्मा। khori gaon में आर्थिक तंगी से जूझ रहे लोगों के साथ दुकानदार भी पिस रहे हैं। दरअसल दुकानदारों का लोगों पर हजारों रुपए का बकाया है, लेकिन कोई देने को तैयार नहीं है, जिस कारण दुकानदारों ने पैसे मिलने की उम्मीद भी छोड़ ही दी है। इसमें सबसे ज्यादा दिल्ली लालकुआ के दुकानदारों का पैसा डूबने की आशंका है। आपको बता दें कि khori gaon में करीब दस हजार परिवार रहते हैं। यहाँ सौ से अधिक छोटी बड़ी किराना की दुकानें हैं, जिनसे लोग अपने रोजाना के सामान की खरीदारी करते हैं। जहां तोड़फोड़ के पहले अनेक दुकानदारों ने लोगों को हजारों रुपए का आटा, दाल, चावल, चीनी आदि उधार दे दिए, जिससे कोरोना महामारी में लोगों का काम चल सका। वहीं लॉकडाउन में अनेक लोगों की नौकरियां चली गई थी, जिससे छोटे-मोटे काम धंधे भी चौपट हो गए। ऐसे में लोगों को इधर-उधर पैसे ब्याज पर लेकर अपना जीवन यापन करना पड़ा। वहीं पिछले माह supreme court की ओर से तोड़फोड़ के आदेश आने के बाद लोग डरे और सहमे हुए हैं। वहीं इसी बीच दुकानदारों के सामने संकट खड़ा हो गया है कि ना तो वो लोगों से बकाया पैसे मांग सकते हैं और ना ही डरा धमका सकते हैं। इस कारण दुकानदारों का लोगों पर लाखों रुपए का उधार हो गया है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहें हिंद भारत, आपकी अपनी आवाज। अगर आप भी अपने क्षेत्र की कोई समस्या या घटना हमें बताना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर से हमें संपर्क कर सकते हैं।
देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें हमारा चैनल हिंद भारत और लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।